हेलो बच्चों, आइए आज के सेशन में आप सबका स्वागत है। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो टॉपिक आपका है हेलो एल्केन के गुण। और गुण में क्या क्या आएगा भाई? भौतिक गुण आएगा, रासायनिक गुण यानी फिजिकल प्रॉपर्टी और केमिकल प्रॉपर्टी दोनों आज डिस्कस कर सकते हैं। तो सबसे पहले सब लोग को नमस्कार, सबको हेलो है, सब लोगों को ढेर सारा प्यार, और सब लोग जल्द से जल्द आइए ताकि आज के सेशन की शुरुआत किया जाए। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यानी कि चैप्टर कौन सा है आपका बता दें फिर से आपके haloalkane and haloarene, यानी कि केमिस्ट्री का सेकंड पेपर का आपका पहला चैप्टर है, उसके हिसाब से आपके तो समझ जाइए यूं कि ये चैप्टर आपका क्या है, haloalkane and haloarene. अब हेलो एल्केन एंड हेलो एरीन में हमने डिस्कस कर लिया उसके बारे में, उसकी नॉमेनक्लेचर के बारे में डिस्कस कर लिया हमने, उसको बनाने की विधि के बारे में डिस्कस कर लिया, सारी चीजें हो गई। अब अगला नंबर क्या है आपका भाई, क्या है उसके गुण के बारे में। गुण क्या क्या है, दो प्रकार के गुण होते हैं, आपको पता है, दो प्रकार की प्रॉपर्टी होती है, टू टाइप्स ऑफ प्रॉपर्टी, यानी physical property and chemical property. उसके बारे में डिस्कस करेंगे तो देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले हम डालेंगे हेलो एल्केन के गुण, मेन हेडिंग, सबसे पहला हेडिंग क्या, हेलो एल्केन के गुण, है ना। ध्यान से सुन लेना, जल्दबाजी मत करना। और एक चीज और, कॉपी पेन लेकर के आना, नहीं पता चले कि ऐसे आ जाओ। हेलो एल्केन के गुण, है ना, क्या है भैया, ये क्या हुआ, हेलो एल्केन के गुण, हेलो एल्केन के गुण, इस गुण के अंदर यानी कि प्रॉपर्टीज ऑफ हेलो एल्केन, आओ ये भी लिख लो, प्रॉपर्टीज ऑफ हेलो एल्केन, यहां ई छुपा हुआ है, इस बात को ध्यान में रखना। हेलो एल्केन। अब इसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे भौतिक गुण। क्या, भौतिक गुण के बारे में सबसे पहले क्या देखेंगे हम, भौतिक गुण यानी फिजिकल प्रॉपर्टी। भौतिक गुण आपका सबसे पहले आएगा फिजिकल प्रॉपर्टी, है ना, फिजिकल प्रॉपर्टीज। कौन कौन से भौतिक गुण हैं उसके बारे में चर्चा करते हैं, ध्यान से देखना कौन कौन से भौतिक गुण आपके हैं, इसमें हम यही देखेंगे। जल्द से जल्द आना, देरी मत करना। तो देखते हैं भौतिक गुण क्या क्या है। भौतिक गुण का मतलब क्या होता है, आप छोटी क्लास में पढ़ चुके होंगे। सीधा सीधा कहने का मतलब कि ऐसी प्रॉपर्टी, ऐसे गुण होते हैं जो क्या भाई, जिसको हम देख करके बता दें या टच करके बता दें, उसको छू करके बता सकें कि इसकी गुण क्या क्या है, ये ठोस है या फिर नर्म है, या महसूस करके बता सकते हैं, हवा त्वचा में स्पर्श करके बता सकते हैं ये गैस है या क्या, ठंडा है या गर्म है, देखने में कैसा है, रंग कैसा है, है ना। ये सारी चीजें जो बताई जाती है वो सब क्या है, आपके भौतिक गुण है। तो भौतिक गुण में सबसे पहले हम देखेंगे क्या, पदार्थ की अवस्था के बारे में। किसकी? पदार्थ की अवस्था। पदार्थ की अवस्था का मतलब होता है जो हेलोएल्केन हमारा है उसकी कौन कौन सी अवस्थाएं किस किस रूप में होती हैं या कितने कार्बन के हेलोएल्केन जो होंगे वो किस अवस्था में पाए जाते हैं। सबसे पहले पदार्थ की भौतिक अवस्था आ जाओ, क्या है पदार्थ की अवस्था। इसमें पहला पॉइंट, पहला पॉइंट पदार्थ की अवस्था, पदार्थ की अवस्था, पदार्थ की अवस्था में आपको बस इतना बताना है, सुनना ध्यान से, अगर कहोगे लिखने के लिए तो लिख देंगे, नहीं तो सुनना पड़ेगा। क्या है आपकी जो निम्न सदस्य वाले हेलोएल्केन होते हैं वो प्रायः गैस होते हैं। क्या होते हैं? गैस होते हैं। ध्यान से सुनना, निम्न सदस्य वाले मतलब कहने का कि जैसे मेथिल फ्लोराइड हो गया, मेथिल क्लोराइड हो गया, है ना, मेथिल ब्रोमाइड हो गया, एथिल क्लोराइड, एथिल फ्लोराइड हो गया, इन सबको अगर देखा जाए तो ये सामान्यतः निम्न क्या है, निम्न अणुभार वाले या कह सकते हो कि कम अणुभार वाले हमारे क्या है, हेलोएल्केन है, और इनकी अवस्था जो होती है गैसीय अवस्था में पाए जाते हैं। कैसे? गैस में पाए जाते हैं। ध्यान से सुनना, चलो लिख देता हूं, नहीं तो भाई पता चलेगा सर लिखे नहीं, आप बोल दिए हम सुने नहीं, है ना। तो क्या लिखेंगे? निम्न सदस्य वाले अर्थात हेलोएल्केन, निम्न सदस्य है ना, ब्रैकेट में लिखेंगे कम अणुभार वाले, है ना, कम अणुभार वाले हेलोएल्केन, हेलोएल्केन, ध्यान से सुनना, हेलोएल्केन। अब इसमें हम एग्जाम्पल भी लिख देते हैं, जैसे, जैसे क्या लिख दें भाई, एग्जाम्पल लिख दो, जैसे इसमें कौन कौन आएंगे, है ना, कौन कौन आएगा, आपका मेथिल फ्लोराइड आएगा, सी एच थ्री एफ आ गया, कामा C H three C L आ गया, मेथिल क्लोराइड आ गया, कामा C H three B R आ गया, मेथिल ब्रोमाइड आ गया या ब्रोमोमेथेन आ गया, और भैया सी एच थ्री आई आ गया, मिथिल आयोडाइड आ गया, और आपका C two H five F यानी कि एथिल फ्लोराइड आ गया। एंड, एंड ध्यान से सुनना, दिख रहा है ना उधर, हाँ, एंड, एंड एक और आ जाएगा भाई, क्या आ जाएगा, C two H five C L आ जाएगा, ब्रोमीन आयोडीन नहीं आएगा, इस बात को ध्यान में रखना, वो हमारे द्रव अवस्था में चले जाते हैं। क्या? द्रव अवस्था में चले जाते हैं। ईटीसी लिख दो, लिख दो, लिख दो, लिख दो, ये होगा, यानी कि निम्न सदस्य वाले या फिर कम अणुभार वाले हेलोएल्केन जो हमारे होंगे वो ये होंगे। ये सब क्या होते हैं, प्रायः गैसीय अवस्था में पाए जाते हैं। क्या क्या है भैया, एल्केन प्रायः, प्रायः गैसीय अवस्था में गैसीय अवस्था में पाए जाते हैं। इस बात को नोट कर लेना, ऑप्शनल में भी आ सकता है। गैसीय अवस्था में पाए जाते हैं। क्या कहा मैंने? निम्न अणुभार वाले या फिर कम अणुभार वाले या निम्न सदस्य वाले हेलोएल्केन जो हमारे होंगे वो प्रायः गैसीय अवस्था में पाए जाएंगे। आप इस बात को समझ लें। एग्जाम्पल क्या क्या ये सब है आपका methyl chloride, methyl fluoride, methyl bromide, methyl iodide, ethyl fluoride, ethyl chloride, ये सब मिल करके ये सब जो है वो गैस में होंगे, द्रव नहीं होगा। इस बात को नोट कर लेना, द्रव नहीं होगा, गैस होगा। आगे अब आपके दिमाग में आ रहा है सर द्रव कौन सा होगा, आगे आओ। 18 कार्बन युक्त हेलोएल्केन, ध्यान से सुनना, यानी 18 तक के, इसके अलावा 18 तक, अरे भाई इस तरह से ना लिखो, तथा इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त क्या होगा, 18 कार्बन युक्त, 18 कार्बन युक्त या 18 कार्बन युक्त तक, तक के हेलोएल्केन, के हेलोएल्केन, के हेलोएल्केन जो हमारे होते हैं वो क्या होते हैं भैया, आ, मीठी गंध वाले द्रव होते हैं। क्या? मीठी गंध वाले द्रव होते हैं, मीठी गंध वाले, गंध वाले द्रव होते हैं। इस बात को भी नोट कर लेना, मीठी गंध वाले द्रव होते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर एग्जाम्पल क्या है, अरे भाई इसके आगे एग्जाम्पल आप लिख सकते हो 18 तक, मतलब एथिल ब्रोमाइड लिख सकते हो, क्या एथिल आयोडाइड लिख सकते हो, क्योंकि एथिल ब्रोमाइड एथिल आयोडाइड इसमें नहीं है, है ना, उसके आगे लिख सकते हो। उसके बाद propane chloride, propane fluoride, propane aldehyde, जो भी मन करे वो भी लिख लेना। क्या 18 तक, लेकिन कार्बन की संख्या सिर्फ और सिर्फ 18 तक होनी चाहिए। उसके बीच में अगर हमारे हैं, मतलब कि इनके आगे जो इतना लिखा हो ना, इनके आगे 18 कार्बन तक के जो हमारे यौगिक होंगे हेलोएल्केन वाले, वो मीठी गंध वाले क्या होंगे, द्रव होंगे, गैस नहीं होंगे। क्या होंगे, यानी उनकी अवस्था द्रव के रूप में पाई जाती है, अर्थात लिक्विड फॉर्म में पाए जाते हैं। लेकिन गंध की बात अगर की जाए तो मीठी गंध के होते हैं और ये बिना गंध का होता है, है ना, ये गंधहीन होता है। इसको लिखना होगा तो लिख लेना, ये सर गंधहीन होते हैं, लेकिन ये क्या होता है, मीठी गंध का होता है। आगे 18 से अधिक अणुभार वाले जो हमारे हेलोएल्केन होंगे वो ठोस होते हैं, बस। क्या, और 18 परमाणु क्रमांक और 18 कार्बन से अधिक, क्या अधिक कार्बन परमाणु वाले, कार्बन परमाणु वाले हेलोएल्केन हेलो एल्केन क्या कहा, कार्बन परमाणु वाले हेलो एल्केन हमारे क्या होते हैं भैया, ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, या फिर ऐसे कह दो हेलो एल्केन ठोस होते हैं, ठोस होते हैं, बस और कुछ नहीं लिखना है आपको। यानी कि ये भौतिक अवस्था की बात हो गई। किसकी? भौतिक अवस्था की। यानी हमने हेलो एल्केन को सिर्फ बताया, अभी हेलो एलीन नहीं बताया गया, सिर्फ और सिर्फ हेलो एल्केन बताया गया। इस बात को नोट करके रखना, चैप्टर आपका वही है, हेलो एल्केन हेलो एरीन, दोनों साथ साथ चलेंगे। लेकिन सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे हेलो एल्केन के बारे में। उसकी भौतिक अवस्था को देख रहे हैं तो हमने क्या देखा कि भैया हमारे पास जो दो कार्बन तक के हैं, यानी फ्लोरीन और क्लोरीन वाले तक, वो सब क्या होंगे, गैस अवस्था में पाए जाए, अर्थात रंगहीन होते हैं। लेकिन वहां से अधिक 18 तक कार्बन वाले जो हेलो एल्केन होंगे हमारे, वो मीठी गंध वाले क्या होते हैं, द्रव होते हैं। उसके बाद बात आती है आगे कि 18 से अधिक वाला क्या होगा, ठोस होता है, उसका कोई गंध नहीं होता है, वो रंगहीन होता है। बस इस बात को नोट कर लेना, रंग भी नहीं होता है। ये हो गया। आगे फिर क्या करते हैं, स्क्रीनशॉट लो जल्दी से। हो गया? अगर स्क्रीनशॉट ले चुके हैं तो फिर हम आगे चलें। जी सर, अगर स्क्रीनशॉट ले लिए हैं तो अगला हेडिंग क्या होगा आपका, इस बात को ध्यान में रखना। अगला हेडिंग, अब हम बात करते हैं गलनांक और क्वथनांक की। किसकी? गलनांक और क्वथनांक की, यानी कि मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं। ये स्क्रीनशॉट अगर हो गया है तो आगे चल रहे हैं। One two three three two one. चलो अगला हेडिंग आपका होगा दूसरा, इसी का दूसरा पार्ट, इसी का दूसरा पार्ट क्या, गलनांक और क्वथनांक, गलनांक और क्वथनांक हो गया। यानी कि क्या, melting point and boiling point है ना, melting point and boiling point, ये देखना क्या होगा भैया, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट। इस बात पे चलते हैं, देखते हैं क्या है ये। कुछ नहीं है, छोटा सा हेडिंग है और कुछ नहीं। ध्यान से सुनो, क्या है, हेलो एल्केन के गलनांक और क्वथनांक क्या होते हैं, उच्च होते हैं या कम होते हैं या फिर बराबर होते हैं। तो इसका हम कंपैरिजन उसी के यौगिक से करेंगे। ध्यान से सुनना, किससे, उसी यौगिक के। नॉर्मल एल्केन अगर हो, सामान्य एल्केन अगर है तो उसका क्वथनांक जो होगा, है ना, और जो हेलो एल्केन होगा मतलब एल्किल हाइलाइड वाला होगा, उसका जो क्वथनांक होगा वो दोनों में डिफरेंट होगा, अंतर होगा। तो ऐसे सीधे सीधे कह देंगे कि सामान्य एल्केन से, है ना, उस एल्किल हाइलाइड का क्वथनांक क्या होता है या गोल क्वथनांक और गलनांक उच्च होता है, यानी सामान्य एल्केन से। कहने का मतलब है कि सपोज that अगर मान ले हमारे पास सी एच फोर है, ये सामान्य एल्केन क्या है, मेथेन है। ध्यान से सुनना, सामान्य एल्केन क्या है, मेथेन है, है ना, मेथेन है।
अगर इसी में से एक एच रिप्लेस कर दिया जाए और क्या लगा दिया जाए, सी एच थ्री और सी एल हो गया, मतलब क्लोरीन लगा दिया या फ्लोरीन लगा दो या फिर ब्रोमीन लगा दो, जो मन करे वो लगा दो, मतलब एल्किल हैलाइड बना दो, है ना। ये क्या बना दो, एल्किल हैलाइड, या फिर कह सकते हो क्लोरोमेथेन बना दो, क्लोरोमेथेन बन गया। अब जब क्लोरोमेथेन बन गया, इसकी और इसकी तुलना की, एक कार्बन यहां भी है, एक कार्बन यहां भी है, है ना। तो सामान्य एल्केन की तुलना में उसका जो एल्किल हैलाइड होगा उसका गलनांक और क्वथनांक क्या होता है, उच्च होता है। क्या होता है, उच्च होता है, अधिक होता है। क्यों, बात आती है क्यों सर, है ना। तो रीजन इसका यही है, अणुभार। क्या है, अणुभार। इसका अणुभार अगर देखा जाए कार्बन बारह चार सोलह, सोलह ग्राम प्रति मोल, यानी एक मोल में सोलह ग्राम हो गया। इसकी बात की जाए अगर तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा भैया, बारह और तीन पंद्रह और पंद्रह प्लस पैंतीस दशमलव पांच कितना हो गया, पचास दशमलव पांच, यानी कि इसका अणुभार कितना आया, पचास दशमलव पांच ग्राम प्रति मोल, यानी एक मोल में इतना है। तो भाई अधिक पानी को गर्म करने में ज्यादा टाइम लगेगा या फिर कम पानी को, अधिक पानी को। क्या आएगा कमेंट, यस सर, अधिक पानी को गर्म करने में ज्यादा समय लगेगा। तो भाई इसका अणुभार जब ज्यादा है तो इसमें तापमान ज्यादा देना पड़ेगा हमें, और इसका अणुभार कम है तो इसमें कम देना पड़ेगा। यस सर, सही कहा आपने, महसूस होगा, याद आ गया। तो लिखेंगे क्या, है ना, लिखेंगे क्या, इसमें बहुत सारी चीजें हैं। इतनी बातें समझ में आ गई? हाँ सर, अगर समझ में आ गई तो हम कह सकते हैं, लिखना अगर चाहते हो तो लिख लो भैया, क्या चाहते हो, क्या क्या क्या। सामान्य एल्केनों से उनके एल्किल हैलाइडों के गलनांक और क्वथनांक प्रायः उच्च होते हैं। सामान्य एल्केनों से, सामान्य एल्केनों से उनके एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड के, एल्किल हैलाइडों के, ऐसे लिखो, हैलाइडों के गलनांक और क्या हो गया, गलनांक और क्वथनांक, गलनांक और क्वथनांक, गलनांक और क्वथनांक प्रायः उच्च होते हैं, प्रायः उच्च होते हैं, होते हैं। क्यों? क्योंकि अणुभार अधिक हो जाता है। बस ऐसे लिख दो सीधा सीधा, क्योंकि, और कुछ नहीं लिखना, बाकी तो समझदार हो ही आप लोग। क्योंकि उनके अणुभार, उनके अणुभार अधिक हो जाते हैं, अधिक हो जाते हैं। अच्छा, ये तो मैंने कह दिया, ठीक है, अधिक हो जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपको लिखना है अणुभार का बढ़ता हुआ क्रम, तो क्या अणुभार कह रहे हैं, क्वथनांक गलनांक। सीधी सीधी श्रृंखला की बात की जाए, अगर C H three C L, ये क्या होगा, छोटा होगा, क्या होगा, इसका गलनांक कम होगा किससे, C two H five C L से। इससे बड़ा कौन होगा, सी थ्री वाला होगा, है ना, सी थ्री वाला का इस बात को ध्यान देना, सी थ्री एच सेवन यही होगा ना, हाँ सर, दो दूनी चार एक पाँच, तीन दूनी छः एक सात, ठीक, ये हो गया। इसके आगे फिर क्या होगा, सी फोर है ना, C four H nine C L, इस तरह से क्या ये बढ़ता जाएगा, यानी कि अणुभार बढ़ रहा है, क्लोरीन वही है, कार्बन की संख्या बढ़ती जा रही है, एक सीधी श्रृंखला है, इस बात को ध्यान देना, सीधी श्रृंखला के लिए ये होता है। अगर श्रृंखला बदली तो उसका गलनांक उतना अलग हो जाएगा, वो भी बताते हैं, चिंता मत करना। ये क्या है, एक सीधी श्रृंखला के लिए क्या, गलनांक और क्वथनांक का बढ़ता हुआ क्रम, गलनांक और क्वथनांक का, गलनांक, अरे भाई, गलनांक और क्वथनांक का बढ़ता हुआ क्रम, बढ़ता हुआ क्रम, बस इतनी सी बात है और कुछ नहीं। ये सर सीधी लाइन नहीं दिख रही है, लो भाई सीधी लाइन में दिखा देता हूँ, हो गया, सीधी लाइन हो गई अब, है, इतनी बातें आ गई। यानी कि गलनांक और क्वथनांक अगर सीधी श्रृंखला है तो उसका अणुभार बढ़ते क्रम में बढ़ता चला जाएगा, हो गया। लेकिन लेकिन अगर मान लें हमारे पास कार्बन की संख्या उतनी हो, सिर्फ हाइड्रोजन बदलता चला जाए, कार्बन की संख्या वही हो, हाइड्रोजन बदलता चला जाए, तो भी रीजन आएगा। तो भी एग्जाम्पल अगला अगला एग्जाम्पल क्या होगा, अगर कार्बन की संख्या वही है और इसको दूसरे कलर से करो, यहां नहीं ऊपर कर दो, हो गया। अगर कार्बन की संख्या वही है और मेरे पास हाइड्रोजन की मात्रा वो बढ़ती चली जाए, तो हाइड्रोजन में जो उसका अणुभार सबसे ज्यादा होगा, क्या जिसका अणुभार सबसे ज्यादा होगा वो हमारा क्या होगा भैया, वही उसी का गलनांक क्वथनांक सबसे अधिक होगा। तो बात करते हैं क्या हुआ, यानी कि आपकी आ गया ऐसे सी एच थ्री आयोडीन अर्थात methyl iodide is greater than, ये ज्यादा होगा है ना, किससे, मिथिल ब्रोमाइड से, हो गया, इज ग्रेटर देन, ये किससे ज्यादा होगा, मिथिल क्लोराइड से, और ये किससे ज्यादा होगा, मिथिल फ्लोराइड से। हो गया, है ना, यही तो। अरे भाई ये क्या होते हैं, ये हमारे गैस है, ये भी गैस है, ये द्रव है और ये ठोस है। इसका मतलब ये सबसे ज्यादा गलनांक क्वथनांक इसका सबसे ज्यादा होगा, यानी कि अणुभार सीधा सीधा बढ़ रहा है, सीधा सीधा। आगे बात आती है, ये हो गया। अगला एग्जाम्पल, अगला एग्जाम्पल, यदि हमारे पास कार्बन की संख्या वही हो, एल हेलो एल्केन अर्थात जो हमारा हाइलाइड है वो भी वही हो, और सिर्फ और सिर्फ उसकी श्रृंखला बदल जाए, क्या श्रृंखला बदल जाए, तो उसका गलनांक क्वथनांक कैसे परिवर्तित होगा। बात को समझना ध्यान से। जो सामान्य श्रृंखला होगी उसका गलनांक क्वथनांक सबसे ज्यादा होगा, किसके, शाखा वाली श्रृंखला की तुलना से। तो कहने का मतलब है कि अगर सपोज that मेरे पास क्या है, C H three C H two C H two C H two और सी एल, ये लिखा है, और एक जगह और यही चीज, अणुभार उतना ही, मतलब परमाणु क्रमांक वही है, इसकी समावयवता बदल दी हमने। क्या किया हमने, इसकी समावयवता को हमने बदल दिया, बदल दिया मतलब सी एल यहां लगा दिया और यहां सी एच थ्री लगा दिया। हो गया, हो गया। अगले स्टेप में, अगले स्टेप में सी एच थ्री सी और C L C C C H three, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, सारी चीजें अणुभार वही है, सबका अणुभार वही है, कार्बन की संख्या उतनी है, हाइड्रोजन उतना ही, क्लोरीन उतना ही है। काउंट कर लो अगर आपको विश्वास ना हो। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, सी फोर हो गया, तीन दो पांच दो सात दो नौ, कितना होगा, एच नाइन, एच नाइन हो गया, और एक क्लोरीन है। यहां भी क्या, एक दो तीन चार कार्बन, सी फोर, रुक जाओ इसको दूसरे कलर से ज्यादा समझ में आएगा, है ना। यहां से देखना, ध्यान से देखना समझने के लिए, सी फोर यहां भी लिखा है, एच नाइन सी एल लिखा है, सी फोर यहां भी लिखा है, एच नाइन सी एल लिखा है, है ना। देखो ये चार कार्बन हो गए, तीन दो पांच, पांच तीन आठ एक नौ हो गया। यहाँ पे तीन त्रिका नौ और तीन एक चार, यानी C four H nine C L. यहाँ भी वही अणुसूत्र लिखा है, यहाँ भी वही अणुसूत्र लिखा है और यहाँ भी वही अणुसूत्र लिखा, लेकिन इन तीनों का गलनांक क्वथनांक अलग अलग होता है। अलग अलग क्या, इसमें से सबसे ज्यादा गलनांक किसका होगा, जो सीधी श्रृंखला होगा, है ना। और कम सबसे ज्यादा, सबसे कम किसका होगा, जिसकी ब्रांच ज्यादा होंगी, जिसकी शाखाएं ज्यादा होंगी वो होगा। अब क्यों होगा उसका रीजन मैं बताता हूं, पहले ये नोट करेंगे। सबसे ज्यादा गलनांक किसका होगा, इसका होगा, उसके बाद इनका होगा, और उसके बाद इनका होगा, सबसे कम इनका होगा।
बात आती है सर क्यों होगा, उसका रीजन यही है कि इसमें जो आपका स्टेरिक हिंड्रेंस, अर्थात कहने का मतलब होता है कि ग्रुप यानी कि जो आपके समूह हैं, इधर उधर शाखा है, उनका रिपल्सन, अर्थात कहने का मतलब उनका प्रभाव लगता है, और वो प्रभाव कैसा है इस बात को नोट करना। ये प्रभाव हमारा क्या है देखना ध्यान से। ये जो पूरा C S three, C S three, C S three है, ये सी एल की तुलना में धनावेशित वाला, कहने का मतलब आसान भाषा में समझना ध्यान से। अगर क्लोरीन को देखा जाए और कार्बन को देखा जाए, सिर्फ और सिर्फ क्लोरीन और कार्बन को, तो आप क्या बोलोगे, क्लोरीन हमारा क्या है, अधिक विद्युत ऋणात्मकता वाला तत्व है देन कार्बन की अपेक्षा, यानी कि अधिक विद्युत ऋणात्मकता वाला तत्व हमारा क्लोरीन है कार्बन की तुलना में। तो कार्बन के साथ जो समूह हाइड्रोजन वो भी क्या है, कम धनात्मक, अर्थात वो क्या धनात्मक है, यानी कम ऋणात्मक वाला है। तो ये क्या हुआ, ग्रुप पूरा हमारा धनात्मक वाला हुआ, यानी क्लोरीन परमाणु की तुलना में हमारे पास जो मेथिल समूह है, ये जो सी एच थ्री है वो क्या है आपका, धनावेशित है, अर्थात उसका काम क्या है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करना। ध्यान से सुनना, बात बहुत समझने वाली है। इसी के आगे हम बताएंगे आपको मेसोमेरिक इफेक्ट है ना, आपको प्रेरकी प्रभाव, inductive effect, plus M plus I minus M minus I, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी इस चैप्टर के अंतर्गत शायद। तो क्या हुआ कि ये सी एच थ्री क्या हो गया, इसकी तुलना के हिसाब से क्या हो गया, सी एच थ्री हमारा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, अर्थात इलेक्ट्रॉन को दान करने वाला हमारा ये समूह है। जब इलेक्ट्रॉन ये दान करेगा तो लेने वाले कौन है, केवल क्लोरीन है, अर्थात इधर से भी इलेक्ट्रॉन दान हो रहा है, इधर से भी इलेक्ट्रॉन दान हो रहा है, इधर से भी इलेक्ट्रॉन दान हो रहा है, और एक ही लोग ले रहे हैं इलेक्ट्रॉन, अर्थात खिंचाव ज्यादा हो जाएगा, है ना। यानी ये तीन लोग क्या है, धक्का मार रहे हैं, खुद क्या कर रहे हैं, खुद धक्का मार रहे हैं। अर्थात कहने का मतलब है कि ये तीन समूह क्या कर रहे हैं, रिपल्सन का काम कर रहे हैं, क्लोरीन को हटाने का काम कर रहे हैं। अर्थात क्लोरीन को हम हल्का सा टेम्परेचर देंगे टूट जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी मारपीट हो रहा है, ऑलरेडी जंग हो रहा है इनके बीच में। इसमें आते हैं, इसमें केवल और केवल अगर देखा जाए तो एक समूह ये आ गया। एक बात और आपके दिमाग में कहीं ये ना है कि सर यहाँ भी एक सी एच थ्री है, यहाँ भी सी एच थ्री है, अलग अलग नहीं, ये पूरा एल्किल ग्रुप यहां से लेके यहां तक होगा, ये पूरा इसी कार्बन पे धक्का मारना है ना, ये पूरा एल्किल ग्रुप अकेले, ये पूरा अकेले, और ये यहाँ कितने लोग लगा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ दो लोग धक्का मार रहे हैं। कितने लोग मार रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ दो लोग धक्का मार रहे हैं, जिसके कारण क्लोरीन आराम से निकलेगा, यानी उसके बाद ये निकलेगा। अर्थात उसको तोड़ने के लिए कम तापमान देना पड़ेगा, लेकिन इसको तोड़ने के लिए थोड़ा सा ज्यादा देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसमें तीन लोग धक्का मार रहे थे, यहाँ अकेले दो लोग मार रहे हैं। यहाँ अगर बात की जाए तो यहाँ कोई शाखा नहीं, सिर्फ और सिर्फ ये पूरा अकेले है, है? पूरा क्या अकेले है, अर्थात एक एल्किल जो हमारा है वो अकेले एक धक्का मार रहा है, अर्थात ये टाइम लगेगा तोड़ने में इसको, यानी इससे ज्यादा तापमान हमें इसमें देना पड़ेगा। तो कहने का मतलब हुआ, क्या निष्कर्ष निकला, हाँ सर, अगर हमारे पास शाखाएं बढ़ रही हैं, यानी अणुसूत्र समान हो, उसका समायोता अलग अलग है, यानी कि उसकी संरचना अलग अलग है, उसके हिसाब से अगर देखा जाए गलनांक और क्वथनांक, तो जिसमें सबसे ज्यादा शाखाएं होंगी है ना, जिसमें सबसे ज्यादा शाखाएं होंगी उसी में उसका गलनांक उतना क्या होगा, सबसे कम होगा। क्यों होगा? क्योंकि वो स्टेरिक प्रभाव लगाता है। अर्थात स्टेरिक प्रभाव ना समझ में आए तो सिर्फ और सिर्फ इतना समझना कि क्लोरीन की तुलना में जो हमारा एल्किल समूह होता है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग का काम करता है और क्लोरीन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर का काम कर रहा है, है ना। इलेक्ट्रॉन वो एक्सेप्ट करता है, ग्रहण करता है, और ये हमारा मेथिल इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है। इसकी वजह से वो क्या होगा, अगर जितने ज्यादा ग्रुप होंगे उसी कार्बन पे, जिस कार्बन पे क्लोरीन लगा हुआ है, वह क्या करेगा, धक्का मारेगा, जो उतने जल्दी वो टूट जाएगा, और जितने कम होगा उतने लेट टूटेगा। रीजन यही है, समझ में आ गया? यस सर, जल्दी से कमेंट करना, हम देख लेंगे। ये हो गए आपके गलनांक क्वथनांक। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं भाई क्या होगा, क्या होगा। अगला हेडिंग आपको डालना है विलेयता, है ना, विलेयता और या फिर घनत्व डाल लो। विलेयता घनत्व दोनों अकेले साथ साथ बता देते हैं। ये हो गया, स्क्रीनशॉट लेना भूलना मत। ये आपका एग्जाम्पल हुआ। अगला, अगला चलते हैं, अगला, अगला तीसरा क्या है आपका, क्या क्या घनत्व। घनत्व की बात करें, घनत्व यानी डेंसिटी, डेंसिटी घनत्व में क्या होगा, चलो घनत्व में क्या होगा, चिंता मत करना। घनत्व में क्या होगा, घनत्व में कुछ होना नहीं है। घनत्व का मतलब कब होगा भाई, जब इसका अणुभार ज्यादा होगा उसका घनत्व ज्यादा हो जाएगा, है ना। क्या, जिसका अणुभार ज्यादा होगा उसका घनत्व ज्यादा हो जाएगा। यानी कि आप ये भी कह सकते हो कि भाई गैस और द्रव की तुलना अगर की जाए तो द्रव वाला घनत्व ज्यादा होगा, गैस वाला कम होगा। तो यहां से कहा जाएगा क्या, क्या कहा जाएगा कि जो आपके मेथिल क्लोराइड है, मेथिल फ्लोराइड है, मेथिल आयोडाइड है, है ना, मेथिल ब्रोमाइड, यानी कि आपके कहने का मतलब है कि मेथिल जो हाइलाइड है, मेथिल हाइलाइड जो होगा उसके गलनांक क्वथनांक प्रायः द्रव से क्या होंगे, कम होंगे। लेकिन <clears throat> सॉरी गलनांक क्वथनांक नहीं, घनत्व, यानी कि मेथिल हाइलाइड के जो घनत्व होंगे वो प्रायः जल से क्या होंगे, कम होंगे। और, और आगे चलते हैं, और आगे क्या होगा, एथिल ब्रोमाइड हो गया, एथिल आयोडाइड हो गया, ये क्या है, द्रव के रूप में। और द्रव के रूप में अगर है हमारे तो ये क्या हो जाएंगे भैया, इनके गलनांक क्वथनांक, सॉरी इनके घनत्व जल से क्या होंगे, ज्यादा होंगे, क्योंकि ये भारी हो जाते हैं, बस और कुछ नहीं कहना। जल से क्या हो जाएंगे, ये भारी हो जाएंगे। ये भी लिखना पड़ेगा या फिर हो जाएगा, बताओ, लिख दें? जी सर, लिखना ही पड़ेगा। रुक जाओ भाई, क्या हो गया, पी लें।
हाँ, क्या कहा मैंने घनत्व के बारे में? तो जो गैस होगा वो क्या होगा भाई, ऑलरेडी द्रव से क्या होगा, द्रव या ठोस हो उससे क्या होगा, उसका घनत्व कम होगा। तो लिख लो, अगर लिखना चाहते हो तो क्या लिखेंगे हम, क्लोरो एल्केन, क्लोरो एल्केन लिखो या फिर क्लोरोमेथेन लिख लो भाई। क्लोरोमेथेन लिख सकते हो, ऐसी बात नहीं है, लेकिन क्लोरो एल्केन भी लिख सकते हो अगर छोटा देखते हैं। चलो एक, एक नाम लिखो, सिर्फ और सिर्फ एक नाम जिसमें सब आ जाए, क्लोरो एल्केन। क्लोरो एल्केन का घनत्व, घनत्व प्रायः, प्रायः जल से, जल से कम होता है, है? कम होता है। उसका रीजन यह है कि जो क्लोरीन हमारा होता है वो क्या होता है, गैसीय अवस्था में होता है। आओ आगे, कम होता है, परंतु, परंतु, परंतु क्या, परंतु ब्रोमो एल्केन और आयोडो एल्केन जो हमारे होंगे उनका घनत्व जल से ज्यादा होगा। परंतु ब्रोमो एल्केन, एल्केन और आयोडो एल्केन, एल्केन के घनत्व जल से अधिक, जल से अधिक होता है, जल से अधिक होते हैं, के घनत्व अधिक होते हैं, यानी इनके घनत्व जो होंगे वो जल से अधिक होंगे। क्यों? क्योंकि ब्रोमीन हमारा द्रव के रूप में पाया जाता है और आयोडीन हमारा ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। आपको याद कर लेना है, नहीं याद होगा तो भी लिख देते हैं। आगे इनका क्रम अगर होगा, घनत्व का क्रम, घनत्व का क्रम एग्जाम्पल के तौर पे आप ऐसे एक जनरल लिख सकते हो एग्जाम्पल, एल्किल आयोडाइड घनत्व सबसे ज्यादा, एल्किल ब्रोमाइड घनत्व सबसे ज्यादा, मतलब उससे तक कम थोड़ा सा, और सबसे कम क्या है, एल्किल क्लोराइड। उसके बाद फ्रो फ्लोराइड लिख सकते हो आप, उसके बाद लिख सकते हो, ऐसे आप लिख सकते हो, ऐसी बात नहीं है, बहुत कम होता है, बहुत कम ना के बराबर। तो क्या हुआ कि ये घनत्व का घटता हुआ क्रम, अर्थात क्या उनके आपेक्षिक घनत्व का घटता हुआ क्रम, अर्थात कह सकते हो घनत्व का घनत्व का घटता हुआ क्रम, घनत्व का घटता हुआ क्रम, ये हो गया घनत्व का घटता हुआ क्रम। आगे हम बात करते हैं किसकी भैया, हाँ एक चीज और तो बता रहे थे, आपके दिमाग में आ रहा होगा सर वो अभी अभी आपने बताया क्लोरीन और गैस होता है, द्रव क्या होता है, द्रव हमारा ब्रोमीन होता है, आयोडीन हमारा ठोस होता है, सर ये भी लिख दीजिए वहीं कहीं। ये वैसे बेसिकली पी ब्लॉक का है, है ना, पी ब्लॉक के हैं। पी ब्लॉक में जब आप हैलोजन पढ़ेंगे, हैलोजन परिवार, तो हैलोजन परिवार के भौतिक गुण में ये बताया जाएगा आपको कि फ्लोरीन और क्लोरीन हमारे जो होते हैं वो प्राय गैसीय अवस्था में पाए जाते हैं, और ब्रोमीन द्रव अवस्था में पाया जाता है, और आयोडीन जो हमारा होता है वो ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। चलो यहाँ लिख देता हूँ भाई, लिख देता हूँ, अगर आपकी इच्छा है तो मैं लिख देता हूँ, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, है ना, ये दोनों क्या है, गैस, दिख रहा है ना, हाँ दिख रहा है। ये हमारा क्या है, द्रव, क्या है, द्रव है, इस बात को नोट कर लेना। और ये हमारा क्या है, ठोस, यानी कि ये ठोस होता है, वो द्रव होता है, वो दोनों क्या होते हैं, गैस होते हैं। तो भाई जिसके साथ ये होगा हमारा गैस वाला, उसका अणुभार जल से तो ऑलरेडी कम होगा, है ना, वो भारी नहीं होगा, उससे क्या होगा, कम होगा। या यूं कह सकते हो जब गैस होगा, अणुभार अगर समान ही हो तो कोई बात नहीं, गैस होगा तो उसका आयतन काफी ज्यादा होगा, और जब आयतन ज्यादा होगा तो आपको पता है घनत्व डी बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन। ये हो गया रेसिप्रोकल में, अर्थात ये जब ज्यादा होगा तो ये पूरी वैल्यू क्या होगी, घट जाएगी, इसका मतलब ये क्या होगा, डाउन हो जाएगा, यानी व्युत्क्रमानुपाती है, अर्थात आयतन ज्यादा तो घनत्व कम, और आयतन कम द्रव्यमान ज्यादा तो घनत्व ज्यादा। तो इस बात को नोट करना, अगर आपके दिमाग में आ जाएगा कि सर द्रव्यमान की तुलना में अगर देखा जाए तो हमारे पास सपोज that जल है और फ्लोरीन वाला है, क्या है, जल है और फ्लोरीन वाला है, फ्लोरीन का मान लेता हूं मिथिल क्लोराइड, मिथिल फ्लोराइड, और क्या है, एच टू ओ है, जल है। इसका अणुभार जो आपने देखा क्या, कार्बन बारह तीन पंद्रह और पंद्रह नौ दूनी अट्ठारह एक उन्नीस, है ना, जोड़ लिया जाए तो भैया चार हो जाएगा, तीन हो जाएगा, चौंतीस।
सर चौंतीस आ रहा है, इसका देखा जाए तो अट्ठारह आ रहा है, क्या रहा अट्ठारह ग्राम। अब आपके दिमाग में आएगा सर अणुभार इसका ज्यादा है लेकिन इसका घनत्व तो इससे कम क्यों है? उसका रीजन यही है कि ये गैसीय अवस्था में है, ये द्रव अवस्था में है। ये द्रव होगा तो जिस बर्तन में रखा जाएगा उसका आयतन निकलेगा। ये क्या है हमारा गैस है, इसका आयतन बहुत ज्यादा हो जाएगा, जहां रखेंगे वो पूरी जगह पे फैल जाएगा। जब पूरा फैल जाएगा तो पूरा आयतन लेंगे ना, जितना स्थान घेरेगा उतना लेंगे हम, तो ये ज्यादा स्थान घेर लेगा जिसकी वजह से आयतन सबसे ज्यादा हो जाएगा इसका। और जब आयतन ज्यादा हो जाएगा भैया तो ये पूरी तरह से घट जाएगा, पूरी तरह से क्या होगा, घट जाएगा। बस समझ लो, समझ में आई बातें? यस सर। अगर आ गई बातें तो आगे चलते हैं। अगला आपको क्या डिस्कस करना है, विलेयता। इसकी विलेयता के बारे में, ये तीसरा था ना, हाँ, विलेयता, सॉल्युबिलिटी, विलेयता, सॉल्युबिलिटी, देखते हैं क्या होगा सॉल्युबिलिटी में। क्या विलेयता की बात कर रहे हैं। तो हमारे जो एल्किल हैलाइड होते हैं वो क्या होते हैं, अल्प ध्रुवीय होते हैं। सीधा सीधा कहने का मतलब अल्प ध्रुवीय होते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा है सर ध्रुवीय क्या होता है, चिंता मत करना, हम बताएंगे सारी चीजें। ध्रुवीय क्या होते हैं, क्या होते हैं? अरे भाई पोलर, पोलर का मतलब इंग्लिश है सर। अच्छा उसकी हिंदी तो ध्रुवीय होती है, इंग्लिश पोलर होता है, ठीक है। पोलर का मतलब पोलराइज कर जाना, क्या अर्थात बॉन्ड का क्या होगा, जब ध्रुवण होगा तो जिस यौगिक में ऐसा होता है वह यौगिक हमारा क्या कहलाता है, ध्रुवीय कहलाता है। अब हम कहेंगे सर इसको कैसे जानेंगे, तो बॉन्ड पोलर कब होगा? भाई बताया था मैंने, चलते चलते बीच बीच में आता रहता है, मैं बताता रहता हूं। अगर हमारे पास जो जो बंध बना है उससे जुड़ा हुआ जो परमाणु हमारा है वो परमाणु अगर एक दूसरे से क्या है, धनावेशित और ऋणावेशित है, मतलब एक क्या होगा ऋणावेशित होगा, एक क्या है धनावेशित, अगर उसकी तुलना में ज्यादा है तो क्या हो जाएगा, वो उसके बंध में क्या होगा, रोटेशनल आ जाएगा, ध्रुवण आ जाएगा। यानी कि कहने का मतलब है सपोज that ए है, बॉन्ड बना है बी से जुड़ा हुआ है, अगर ये क्या है धनात्मक है और ये क्या है ऋणात्मक है, तो प्लस चार्ज माइनस चार्ज आया, और जैसे प्लस माइनस चार्ज आएगा वैसे इस पॉइंट को फिक्स करो, ये चार्ज इधर आना चाहता है और ये चार्ज इधर जाना चाहता है, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा भैया, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, रोटेशनल हो जाएगा। अर्थात कहने का मतलब कि ये घूम गया, यानी क्या वो ध्रुवण हो गया, अर्थात एक बिंदु से एक निश्चित बिंदु से क्या हो, ये ध्रुवित हो रहा बंध, अर्थात जिस यौगिक में ऐसा काम होगा वो यौगिक होगा ध्रुवीय। अब आ जाओ हेलोएल्केन में, आ जाओ। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर हेलोएल्केन में भी होता है प्लस माइनस, हाँ होता है, होता है भाई, हमने कब कहा नहीं होता है। चलो सी एच थ्री और मान लेते हैं फ्लोरीन ले लो, क्या सी एच थ्री ले लो, फ्लोरीन ले लो, आ जाओ। सी एच थ्री फ्लोरीन में अगर बात की जाए, क्या C H three single bond fluorine यह है, अब आपके दिमाग में आएगा सर ये विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा है, ठीक कर दिया मैंने, ये क्या है सर, इसकी तुलना में तो ये धनात्मकता बन जाएगा। लेकिन जब अधिक ज्यादा अंतर होगा तब ज्यादा जल्दी काम होता है, तो वो अच्छा ध्रुवीय माना जाता है, और अगर अधिक अंतर नहीं होता है तो उसे कम ध्रुवीय माना जाता है, है ना, कम ध्रुवीय। क्या हुआ, ये भी पी ब्लॉक का, ये भी पी ब्लॉक का है, लेकिन ये हमारा क्या है भैया, कार्बन है, और कार्बन के बाद को इसमें चार इलेक्ट्रॉन होता है, ये चार दे भी सकता है, चार ले भी सकता है, यानी ये दोनों तरह से बिहेव करेगा, और ये हमारा क्या सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन लेगा, यानी इसके करीब ही है, ज्यादा दूर ये नहीं है, जिसके कारण हम कह सकते हैं कि उतना ज्यादा अच्छा धन चार्ज नहीं बनेगा जितना अच्छा HCl में बनता है। मतलब जितना अच्छा H प्लस और डेल्टा माइनस जो बनता है उतना अच्छा इसमें धन चार्ज नहीं बन सकता है। जब उतना अच्छा नहीं बनेगा तो उतना अच्छा क्या होगा, ध्रुवीय भी नहीं होगा, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि एल्किल हैलाइड हमारे क्या होते हैं, अल्प ध्रुवीय होते हैं। अल्प ध्रुवीय होने के कारण ये जल में क्या होते हैं, अविलेय होते हैं। सुन लेना, जल में क्या होते हैं, अविलेय होते हैं, यानी एल्किल हैलाइड हमारे जल में अविलेय होते हैं, परंतु कार्बनिक विलायकों में जैसे ईथर हो गया, अल्कोहल हो गया, क्लोरोफॉर्म हो गया, कार्बन टेट्राक्लोराइड हो गया, बेंजीन हो गया, इन सब में क्या होते हैं, वो विलेय होते हैं। आओ उसको भी लिख देते हैं। क्या सर, क्या कहा आपने, फिर से बोल दीजिए सर, मैं फिर से बोल रहा हूं, चिंता मत करो। क्या लिखेंगे, हेलोएल्केन अल्प ध्रुवीय होने के कारण जल में क्या होते हैं, अविलेय होते हैं। क्या, हेलोएल्केन, हेलोएल्केन अल्प ध्रुवीय होने के कारण, बात को समझना, होने के कारण क्या भैया प्रायः जल में अविलेय होते हैं, प्रायः प्रायः जल में जल में अविलेय अविलेय होते हैं। क्या कहा मैंने, यानी हमारे हेलोएल्केन जो है अल्प ध्रुवीय, अर्थात अगर अच्छे से ध्रुवीय होते ना तो विलय हो जाते, लेकिन ये क्या होते हैं, अल्प ध्रुवीय होते हैं, जिसकी वजह से जल में अविलेय होते हैं। इसका रीजन एक और आता है, क्यों होता है ये भी बोल सकते हो कि अल्प जब ध्रुवीय होगा तो वो जल के H के साथ अर्थात हाइड्रोजन बंध नहीं बना पाएगा, या यूं कह सकते हो कि हाइड्रोजन बंध को तोड़ नहीं पाएगा। जब तोड़ नहीं पाएगा तो कैसे विलीन होगा, बस यही बात। परंतु परंतु कार्बनिक विलायकों, परंतु ए भाई ऑटोमेटिक कहाँ चला गया ये कंप्यूटर महोदय, परेशान मत होना, हो जाता है, टेक्निकल इशू है। आपको पता है कि जब भी लाइट कटती है तो इनका काम ही बोर्ड का है, मतलब शर्मा जाते हैं ना, तुरंत शर्मा जाते हैं, तुरंत शर्मा जाते हैं, तो शर्माना स्वाभाविक बात है। अभी हो जाएगा, सही हो जाएगा, परेशान मत होना, आवाज तो जा रही है ना। तो क्या कहा हमने, क्या डिस्कस करें, विलेयता यानी सॉल्युबिलिटी के बारे में डिस्कस कर रहे थे। सॉल्युबिलिटी जब डिस्कस कर रहे थे तो क्या हो गया था, क्या कहा गया था कि भाई जो हमारे एल्किल हैलाइड होते हैं वो अल्प विलेय होते हैं, इस वजह से जल में क्या होते हैं, अविलेय होते हैं, अल्प ध्रुवीय होते हैं और जल में अविलेय होते हैं। लेकिन वो कार्बनिक विलायकों में क्या होते हैं, विलेय होते हैं, पूर्ण रूप से विलेय होंगे। अभी एग्जाम्पल मैं लिखूंगा वो कौन कौन सा होगा, ध्यान से सुन लेना। ईथर हो जाएगा कार्बनिक विलायक, या अल्कोहल हो जाएगा आपका कार्बनिक विलायक, और क्या होगा, क्लोरोफॉर्म हो जाएगा, कार्बन टेट्राक्लोराइड हो जाएगा, बेंजीन हो जाएगा। सिर्फ और सिर्फ पांच ऐसे कार्बनिक विलायक हैं जो ज्यादा लोगों को विलीन कर सकते हैं अपने अंदर, है ना, बहुत तेज होते हैं वो लोग। ठीक है, अभी आने वाला, परेशान मत होना। बस लाइट कटती है तो बोर्ड महाराज जी क्या होते हैं, कहते हैं हम भी शर्म खा रहे हैं, बिना लाइट की चलेंगे नहीं, बिना लाइट की चलेंगे नहीं हम। चलिए परेशान मत होना, हो गया, सही हो गया, बहुत सही, शाबाश, एकदम क्लियर। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अब तो दिख रहा है ना, दिख रहा दिख रहा दिख रहा। क्या हो गया हमारे पास, कहां पहुंच गए, ये तो पहली स्लाइड है, पहली स्लाइड है। आ जाओ भाई, कहां चले, यहां आए थे ना, ये चल रहा था, हाँ। परंतु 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 किंतु परंतु परंतु कार्बन, कार्बनिक होगा, कार्बन नहीं होगा, परंतु कार्बनिक विलायकों में क्या, परंतु कार्बनिक, अरे भाई मैं क्या लिख रहा हूं, परंतु कार्बनिक, कार्बनिक विलायकों, विलायकों में अल्प, क्या, कार्बनिक विलायकों में विलेय, अल्प नहीं विलेय, है ना, विलेय क्या होगा, कार्बनिक विलायकों में विलेय होते हैं, होते हैं। कार्बनिक विलायक कौन कौन से होते हैं, इसको मैं लिखना उचित समझता हूं क्योंकि आपके दिमाग में ये घूम रहा है सर कार्बनिक विलायक कौन कौन है। कार्बनिक विलायक जैसे, कार्बनिक विलायक जैसे क्या हो जाएगा आपका, ईथर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ईथर हो जाएगा। अब आपके दिमाग में आ रहा सर ईथर क्या है, आर ओ आर। जब भी एल्किल समूह ऑक्सीजन के साथ जुड़ेगा दोनों तरफ तो वो ईथर बन जाएगा। क्लोरोफॉर्म या एल्कोहल, क्या होगा, एल्कोहल, एल्कोहल, एल्कोहल में क्या होगा, एक एल्किल होगा और उसके साथ हाइड्रोक्साइड समूह होगा, अल्कोहलिक ग्रुप होगा, अल्कोहलिक समूह होगा, वो एल्कोहल बन जाएगा। कॉमा, आगे फिर क्या आएगा, क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म का सूत्र तो आप भली भांति जानते हैं, है? Chloroform C H C L three लिख दिया मैंने। अगला आपका क्या आता है, क्या क्लोरोफॉर्म के बाद carbon tetrachloride, carbon carbon tetrachloride, ये हो गया। इसका फॉर्मूला होता है आपका C C L four, C C L four यानी कार्बन के साथ चार क्लोरीन, तथा तथा बेंजीन, बेंजीन इसका सूत्र सी सिक्स एच सिक्स आपको पता है, हो गया। ये हमारे क्या होते हैं, कार्बनिक विलायक होते हैं। इन सब में हमारा जो आपका एल्किल हैलाइड होगा वो विलीन हो जाएगा, हर हाल में विलीन होगा, हर हाल में, क्योंकि ये प्रतिस्थापन अपक्रिया दर्शाने लगते हैं ना। प्रतिस्थापन का मतलब ये रिप्लेस करना जानते हैं। ये लोग जो हैं एल्किल हैलाइड में से हाइल क्या हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देते हैं, अर्थात हटा देते हैं, अर्थात प्रतिस्थापित कर देते हैं जल्दी से। तो भैया हटाना ही, अपने साथ मिलाना ही क्या है, विलीनता है। मिल गया ना, क्या है आपको कोई गया वहां से हटाया अपने साथ मिलाया, इसका मतलब तीसरा बंदा क्या कहेगा कि फलनवा क्या हो गया, उसके साथ विलीन हो गया है, उसके साथ मिल गया है। तो मिल गया है भाई तो इसे तो मिलेगा, किसी के साथ है तो तोड़ेगा उसको, जोड़ेगा अपने साथ। तो यही चीज है कि हेलो एल्केन जो हमारे होते हैं अल्पध्रुवीय होने के कारण ये जल में क्या होते हैं, अविलेय होते हैं, परंतु कार्बनिक विलायकों में क्या होते हैं, विलेय होते हैं। आ जाओ, हो गई इतनी बातें। अब हो गई तो मैं अब रिएक्शन पे चलता हूं, ध्यान से सुनना रिएक्शन क्या क्या होगा। इतनी बातें अगर आपको समझ में आ गई तो स्क्रीनशॉट ले लेना जल्दी से। ये आपके क्या थे, भौतिक गुण थे। हमने एग्जाम्पल के साथ पॉइंट टू पॉइंट लिखा, इस बात को पकड़ के रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चले, यस सर, आगे चलते हैं भैया, आगे चलते हैं। अब हम रासायनिक गुण देखेंगे इसके। चलो, यानी इसका मेन दूसरा जो पॉइंट होगा वो क्या होगा भैया, दूसरा रासायनिक गुण। क्या, रासायनिक रासायनिक गुण, केमिकल प्रॉपर्टी, है ना, केमिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज किसके केमिकल प्रॉपर्टी है आपके, वही क्या, वही वही हेलोएल्केन के, है ना। तो सबसे पहले केमिकल प्रॉपर्टी के अंतर्गत ये हम देखेंगे कि रासायनिक गुण जो हमारे होते हैं इसके, वो सबसे पहले एल्किल हैलाइड को समझो। एल्किल हैलाइड जो हमारे होते हैं वो अधिक से अधिक क्रियाशील होते हैं। क्या सबसे अधिक क्रियाशील होते हैं? तो हम कह सकते हैं कि एल्किल हैलाइड क्या होता है, प्रायः अधिक क्रियाशील होते हैं। अधिक क्रियाशील होने की वजह से ये क्रिया कौन कौन सी दर्शाते हैं, निम्न प्रकार की: प्रतिस्थापन अपक्रिया, योगात्मक अपक्रिया, विलोपन अपक्रिया, तमाम प्रकार की अपक्रियाओं को क्या करते हैं, ये दर्शाते हैं। एक एक करके हम पढ़ेंगे, चिंता मत करना। आओ, क्या कहा मैंने, ये हमारे एल्किल हैलाइड जो होते हैं अधिक क्रियाशील होते हैं। क्या अधिक क्रियाशील होते हैं सामान्य एल्केन की तुलना में। तो इस बात को पकड़ के रखना भाई तुम, हो गया, नोट कर लेना। हाँ हाँ, चलिए, एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड यानी आर प्रायः अधिक क्रियाशील होते हैं, प्रायः अधिक क्रियाशील होते हैं। ये हो गया, अधिक क्रियाशील होते हैं। आओ कौन कौन सी क्रियाशील कैसे होगा, आओ दिखाते हैं। हम क्या करें कि इनकी एल्किल हैलाइडों में क्रियाशीलता का क्रम क्या होगा, अल्कोहलिक माध्यम में या फिर डायमेथिल, है ना, थायोसाइनेट में। आइए देखिए, थायोऑक्साइड या सल्फोऑक्साइड, सल्फॉक्साइड में या सल्फोऑक्साइड में, डायमेथिल सल्फोऑक्साइड में क्या हुआ, तथा तथा एल्किल हैलाइड का, एल्किल हैलाइड की क्रियाशीलता का क्रम, की क्रियाशीलता का क्रम अल्कोहलिक माध्यम या फिर क्या, अल्कोहलिक माध्यम या फिर ईथर माध्यम में आप लिख सकते हो, है ना। हाँ, अल्कोहलिक माध्यम, अल्कोहलिक या ईथर माध्यम, ईथर माध्यम या फिर डीएमएसओ, है ना, तथा डीएमएसओ माध्यम में या की उपस्थिति में, की उपस्थिति में, उपस्थिति में क्या हो जाएगा आपका क्रम, क्या होगा क्रम, ये हो जाएगा आपका आर क्या आयोडीन सबसे पहले एल्किल आयोडाइड यानी कि एल्किल आयोडाइड, फिर क्या होगा एल्किल ब्रोमाइड, फिर क्या होगा एल्किल क्लोराइड, फिर क्या होगा एल्किल फ्लोराइड। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर ये क्यों ऐसा हो रहा, मैं बताता हूं। एल्किल फ्लोराइड ये हो गया आपका क्रियाशीलता का घटता हुआ क्रम, है ना, यानी कि सबसे पहले कौन आएगा एल्किल हैलाइड, अर्थात क्रिया करेगा कौन सबसे ज्यादा, एल्किल आयोडाइड करेगा। उसके बाद थोड़ा सा क्रिया कौन करेगा, एल्किल ब्रोमाइड करेगा। उसके बाद आपका कौन क्रिया करेगा भाई आपको बता दें जल्दी से, है ना, हाँ कौन क्रिया करेगा, क्लोराइड वाला, फिर कौन करेगा फ्लोराइड वाला, ये हो गया। अच्छा एक चीज और आपके दिमाग में घूम रहा सर इसका फार्मूला, चलो भाई चिंता मत करो, पहले ये, पहले ये लिख दो। पहले क्या कहा मैंने, पहले क्या कहा मैंने, इसकी क्रियाशीलता का घटता हुआ क्रम, है ना, क्रियाशीलता का, क्रियाशीलता का घटता हुआ क्रम, ये हो गया, ये हमने बता दिया। अब क्यों होता है इसका रीजन भी बता देंगे, क्यों होता है, क्यों होता है। एल्किल हैलाइड में से हाइलोजन जो हमारा होता है उसका बंध टूटेगा कब, जब बंध की लंबाई सबसे ज्यादा होगी। बात को समझना थोड़ा सा गौर से सुनना, बंध की लंबाई जब सबसे ज्यादा होगी तो बंध टूटेगा जल्दी। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि छोटी लकड़ी को तोड़ना मुश्किल होता है बड़ी लकड़ी की अपेक्षा। एक बड़े से लाठी को तोड़ना आसान होगा, एक छोटे से टुकड़े को तोड़ना आसान नहीं है, वो नहीं तोड़ सकते हैं, है ना। तो क्या हुआ कि जो हमारा बंध सबसे ज्यादा होगा वो जल्दी टूटेगा।
तो फ्लोरीन और क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन की अपेक्षा अगर देखा जाए तो आयोडीन का आकार सबसे बड़ा है, और जब आयोडीन का आकार सबसे बड़ा होगा तो ये हैलोजन एल्किल के साथ अगर जुड़ेगा तो ये काफी दूरी पे होगा। क्या होगा? काफी दूरी पे होगा। यही कारण है कि बंध लंबाई सबसे ज्यादा होता है। कहने का मतलब यह है कि सपोज that fluorine के पास दो कक्षक है, है ना? क्लोरीन के पास तीन कक्षक है, थोड़ा सा और बड़ा हो गया। ब्रोमीन के पास चार कक्षक है, वो और बड़ा हो गया, इतना बड़ा हो गया। अब अगर एल्किल के साथ ये जुड़ रहा, मान लेते हैं एल्किल हमारा ऐसे है दो, दो के साथ, तो इसके सेंटर से इसके सेंटर की लंबाई ये है, दूसरे के साथ जोड़ेंगे ये, इसका सेंटर ये चला गया, इतनी दूरी है। तीसरे के साथ जोड़ेंगे भैया तो इसका सेंटर ये इतना दूर आ गया। लंबाई बढ़ती जा रही है कि नहीं बढ़ती जा रही है? मतलब कहने का कि ये आपका एल्किल है, ये आपका हैलोजन है। हैलोजन और जुड़ता है तो वो अपने बाहरी कक्षक से सिर्फ स्पर्श में रहता है, ना कि वो घुस जाता है, सिर्फ और सिर्फ स्पर्श में रहेगा। और दो नाभिकों के बीच की दूरी जो आएगी उनके परमाणुओं की, वही उनकी बंध लंबाई होती है, वही उनकी क्या बंध लंबाई। जैसे कार्बन के साथ अगर मान लेते हैं सी एच थ्री लिखा है और फ्लोरीन लिखा है, तो सी के साथ क्या है, देखिए इसका आकार क्या हो जाएगा, सी के साथ हाइड्रोजन और फ्लोरीन आ गया। अब ये हाइड्रोजन को नहीं देखना, हमको क्या देखना है, ये फ्लोरीन देखना। तो फ्लोरीन का जो नाभिक होगा और कार्बन का जो नाभिक होगा उसके बीच की जो लंबाई होगी वही फ्लोरीन और कार्बन के बीच में बंध लंबाई मानी जाएगी, है। तो बंध लंबाई क्या होगा भैया, आकार अगर बढ़ेगा तो दूरियां बढ़ती जाएगी, दूरियां बढ़ती जाएगी, और जब दूरियां बढ़ती जाएगी तो इनका बंध लंबाई क्या होगा, ज्यादा होगा। अर्थात अब इसे तोड़ने में आसानी होगी इसकी तुलना में। ये लेट टूटेगा, ये जल्दी थोड़ा सा लेट टूटेगा, ये जल्दी टूट जाएगा। इसका मतलब है कि जो बंध सबसे जल्दी टूटता है उसकी क्रियाशीलता सबसे ज्यादा मानी जाती है। ये हो गया, जो बंध सबसे जल्दी टूटता है उसकी क्रियाशीलता सबसे ज्यादा मानी जाती है। ये हो गया आपका इस तरह से। तो कहने का मतलब है कि हमारे पास बंध लंबाई अगर बढ़ रहा है तो भैया इसकी क्रियाशीलता ज्यादा है, बस यही चीज है, इसके आगे और कुछ नहीं करना है। अब एक चीज ये हो गया, हाँ, मतलब एल्कोहल की उपस्थिति मतलब उसकी तीर पर होनी चाहिए, ईथर की होनी चाहिए और डीएमएसओ होना चाहिए। अच्छा, इसका फुल फॉर्म नहीं लिखा मैंने, देखो इसका मतलब होता है डाई मिथिल सल्फो ऑक्साइड है या सल्फॉक्साइड, डाई मिथिल सल्फॉक्साइड आपका डीएमएसओ होता है। इसका नाम मैं लिख देता हूं डाई मिथिल सल्फॉक्साइड। कहां लिखूं, यहां लिखूं, यहां लिखूं D M S O, D for di हो गया, M for methyl, S for sulpho, Sulph oxide, O for oxide, यानी टोटल नाम आता है इसका, क्या आता है, डाईमेथिल, हिंदी में लिख दो, dimethyl sulphoxide, sulphoxide, dimethyl sulphoxide, ये होता है DMSO। हो गया, इतनी बातें थी। आगे फिर क्या करते हैं हम, आगे क्या कहा मैंने, इसकी क्रिया कुछ होती है। सबसे पहले इसमें आ गया प्रतिस्थापन अपक्रिया। क्या आ गया, प्रतिस्थापन अपक्रिया। इसका स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद आगे चलते हैं। ये तो हो गया बेसिक चीजें कि क्रियाशीलता किसकी ज्यादा होगी। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको इतना पकड़ के रखना है कि भाई ये जो हमारा होगा ये क्रियाशील, इसमें से अगर कोई एलिमेंट दो लोग आ गए, मान लेते हैं alkyl halide, alkyl bromide, iodide साथ में आ गया, और उसके बाद मुख्य उत्पाद पूछ रहा है, तो मुख्य उत्पाद में वही होगा जो पहले बनेगा, तो पहले कौन बनेगा, टूटेगा ये, यानी इसकी क्रियाशीलता ज्यादा होगी इसलिए क्रिया करेगा दूसरे से। किसके साथ क्रिया करेगा अभी आपको मैं उसको बताता हूं, परेशान मत होना उसके लिए, किसके साथ करेगा बस यूं समझना ये करेगा किसी के साथ, हाँ करेगा सर। हो गया, इतनी बातें समझ में आ गई। अगर आ गई तो हम प्रतिस्थापन की बात करते हैं। चलो प्रतिस्थापन की बात करते हैं, ध्यान से सुनना। प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं, सबसे पहले प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं, आओ नोट कर लेना, जल्दी से नोट करना, जल्दी से। हो गया, 1 2 3 3 2 1। प्रतिस्थापन अपक्रियाओं में अगर हम बात करें, कहां गया, सबसे पहले हेडिंग डालेंगे प्रतिस्थापन अपक्रियाएं। सबसे पहले प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, अभिक्रियाएं, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, यानी कि प्रतिस्थापन अपक्रिया देखते हैं क्या क्या होगा। आओ ध्यान से, प्रतिस्थापन अपक्रिया में क्या होता है, आपके पास ऐसा समूह आता है जो हाइड्रोजन परमाणु से क्या होगा, प्रबल होगा। वो समूह आ करके हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देता है, प्रतिस्थापित कर देता है, और प्रतिस्थापित कर देता है तो इस प्रकार की क्रियाएं क्या होती है, प्रतिस्थापन अपक्रियाएं मानी जाती हैं। लेकिन ये प्रतिस्थापन अपक्रियाएं हमारी मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं, SN1 होता है और SN2 होता है। मतलब कहने का एक आणविक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया और दूसरा क्या होता है, द्वि आणविक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रियाएं। लेकिन उसको समझने से पहले हम कुछ नॉर्मल अपक्रियाएं समझेंगे, उसके बाद हम उसको पढ़ेंगे। वो अच्छा टॉपिक है और उस पर पूरी केमिस्ट्री टिकी हुई है, ये समझ जाना। SN1 SN2 वो अभी हम बताएंगे क्यों, लेकिन उसको पहले, उससे पहले हम कुछ आसान रिएक्शन और कहने का मतलब कि सामान्य अपक्रियाएं को सीखेंगे। तो इसमें प्रतिस्थापन अपक्रिया में बस आपको इतना लिखना है कि नाभिक स्नेही एक तत्व होगा, एक समूह होगा, नाभिक किसी नहीं अभिकर्मक होगा, वो हमारा क्या करता है, हैलोजन परमाणु को रिप्लेस कर देता है, अपना जाकर के जुड़ जाता है, बस और कुछ नहीं। इसके आगे हम सामान्य अपक्रियाएं कुछ देखते हैं, सामान्य अपक्रियाएं, कुछ सामान्य अपक्रियाएं देखेंगे, उसके बाद बात करते हैं। अगर आपको समझना है तो आप ऐसे लिख सकते हो कि भैया प्रतिस्थापन अपक्रियाएं मुख्यतः दो प्रकार की होती है। क्या होती हैं? मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं, लेकिन पढ़ना हमको है कुछ और, कुछ और, कुछ और, है ना। ठीक, आ गया, ध्यान से सुनना, सारी चीजें आएंगी, परेशान मत होना। हाँ, क्या कहा, एक बात और लिख लें, एल्किल हैलाइडों की सब प्रतिस्थापन अपक्रियाएं सबसे मुख्य अपक्रिया मानी जाती है। एल्किल हैलाइडों की, एल्किल हैलाइडों की प्रतिस्थापन अभिक्रिया मुख्य होती है। हो गया, मुख्य होती है। अब एल्किल हैलाइडों की प्रतिस्थापन अपक्रियाएं कैसे कैसे होंगी, उनका क्रम कुछ लिख देते हैं हम। एल्किल हैलाइड की जो हमारी क्रियाएं होंगी, देखिए वो तो मैंने बताया, आर क्या होगा, आर आई वाला सबसे ज्यादा होगा। उसके बाद क्या होगा, एक चीज और बता देना चाहते हैं, जैसे डिग्री वाले आ गए, अगर मान लेते हैं सपोज that एक आ गया आर है ना, और यहां लिख देते हैं सी एच टू और यहां लिख देते हैं क्लोरीन, ये हो गया। एक आ गया क्या, आ, एक आ गया आर और यहां लिख देते हैं आर, यहां लिख देते हैं सी एल। एक आ गया आपका सी एच सिर्फ लिखेंगे अब की बार, यहां सी एल, यहां भी आर, यहां भी आर, यहां भी आर, मतलब आर आर आर। तो ये कितना है, ये two degree, three degree, one degree, इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये थ्री डिग्री, ये टू डिग्री, ये वन डिग्री। डिग्री मैंने बताया था आपको, याद कर लेना, वो समय, वो जगह, वो दिन। इस कार्बन की डिग्री देखी जाए तो सपोज that एक है श्रृंखला से जुड़ा है ना, एक है कार्बन से, तो वन डिग्री। इस कार्बन को देखा जाए तो दो लोगों से जुड़ा हुआ है, अर्थात ये आर जो है वो उस आर में एल्किल होगा, मतलब सी एच थ्री हो सकता है, सी टू एच फाइव हो सकता है और सी थ्री एच सेवन हो सकता है, हो सकता है, है ना। तो जो होगा उसमें कार्बन होगा ना, और वो कार्बन सीधा सीधा इसी से तो जुड़ा होगा। जैसे आर की जगह पे सपोज that are की जगह पे हम क्या ले लें, सी एच थ्री ले लें, तो यहां सी एच थ्री रखेंगे, सी एच टू रखेंगे, यह आएगा, ये सामान्य है समझ जाओ, यह आएगा ना, हाँ आएगा। इस कार्बन की डिग्री देखनी है तो यह कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा है, सिर्फ और सिर्फ एक डायरेक्टली, तो वन डिग्री। यहां रखेंगे तो सी एच थ्री, C H, C L और सी एच थ्री, ये डायरेक्टली कितने कार्बन से जुड़ा है? एक यहां से, एक यहां से, दो लोगों से, टू डिग्री। आ गया समझ में? हाँ सर आ गया। आपके दिमाग में जो बातें घूम रही वो मैं समझ गया हूं, परेशान मत होना। इतनी बातें अगर आ गई तो इसके पास जो क्रियाशीलता होगा वो क्या होगा, इसका नाम क्या होगा? इसका नाम होगा प्राइमरी, प्राइमरी है ना, प्राइमरी एल्किल हैलाइड या alkyl chloride, primary alkyl alkyl chloride. और इसका नाम क्या है, क्या है? सेकेंडरी, सेकेंडरी एल्किल क्लोराइड, ये हो गया। और इसका नाम क्या है? Tertiary, tertiary alkyl alkyl chloride. क्या कहा मैंने? टर्सरी एल्किल क्लोराइड, ये हो गया। यानी इसका संकेत में आप ऐसे लिख सकते हो, सीधा सीधा क्या लिख सकते हो, टर्सरी मतलब टी हो गया, आर का मतलब आर हो गया, एल्किल हो गया, एक्स का मतलब एक्स, यहाँ एक्स लिख दो, एक्स हाईलाइट हो गया, ये अधिक क्रियाशील होगा। सेकेंडरी के, सेकेंडरी या आइसो लिखा जाता है, क्या लिखा जाता है? आइसो भी लिखा जाता है, आइसो मतलब द्वितीय degree. Alkyl halide is less than मतलब ग्रेटर देन प्राइमरी है ना, primary alkyl halide, P alkyl halide, ये प्राइमरी होगा, पी आर एम लिख दो, चलो पी आर एम हो गया, हो गया। इसका मतलब है कि इसकी क्रियाशीलता का क्रम भैया ये हो जाएगा, अर्थात कहने का मतलब है कि क्रियाशीलता का घटता हुआ क्रम, क्रियाशीलता का घटता हुआ क्रम, घटता हुआ क्रम हो गया। अब देखिए एक चीज और, इस बात को ध्यान में रखना कि सर आपने बताया है ठीक है क्रियाशीलता होती है, सर इसको क्यों बताएं, अभी तो पीछे एक चीज बताया गया था। हाँ, तो पीछे जो हमने बताया था वो हाईलाइट के रीजन में था, लेकिन अगर कार्बन की श्रृंखला आती है और अगर उसमें से अलग अलग शाखाएं आती है तो प्रतिस्थापन अपक्रियाएं कौन होंगी? तो प्रतिस्थापन अपक्रियाएं जो होती हैं उस बात को नोट करना, ये टर्सरी वाला है, ये आपका होता है, आपके जो प्रतिस्थापन अपक्रियाएं दो तरह की होती है उसके अनुसार होता है, उसके अनुसार होता है किसके, उसी के अनुसार। यानी दो प्रकार की जो प्रतिस्थापन अपक्रियाएं हमारी होती हैं आपके एस एन वन और एस एन टू जो होता है उसके हिसाब से है। अर्थात ये जो हमारा है according to S N one, According to S N one reaction, इसके हिसाब से ये हमारा है, और एस एन टू का जो होगा उसी के विपरीत हो जाएगा बस। अब बात आती है सर एक काम करिए, सामान्य रिएक्शन बताने से अच्छा है सर एक काम करिए, नॉर्मल अपक्रिया नहीं बताना है हमको, सीधा सीधा एस एन वन और एस एन टू पढ़ना है। हाँ, सामान्य रिएक्शन अगर जानना चाहते हैं तो आप करा सकते हो एल्किल हैलाइड की क्रिया जल की उपस्थिति में क्या है, सिल्वर ऑक्साइड के साथ करा दीजिए, आ जाएगा, अल्कोहल बनेगा, बन जाएगा। इस तरह के रिएक्शन आप तमाम करा सकते हैं। एल्किल हैलाइड की क्रिया अल्कोहल के कंपैरिजन में करा सकते हो, विनिमय अपक्रिया करा सकते हो, सिल्वर लवण की क्रिया भाई एल्किल हैलाइड के साथ करा सकते हो, करा सकते हो, सब करा सकते हो। मतलब कहने का कि जैसे आपने बनाने की विधि में किया था उसी के हिसाब से करा सकते हैं। लेकिन इसके पहले आपको, अब आपके दिमाग में ये घूम रहा है सर अगर आप ये बताए हैं तो एक काम करिए, वो रिएक्शन बताने से पहले हमें एस एन वन और एस एन टू बता दीजिए। एस एन वन और एस एन टू में ही सारे रिएक्शन छुपे हुए हैं, ऐसी बात नहीं है, उसी में छुपा हुआ उसी में आ जाएगा। तो इतनी बातें अगर आपको समझ में आ गई तो एक चीज मैं इसको लिखना चाहता हूं, अगर आ गया तो मैं यहीं एक दूसरा चीज लिखना चाहता हूं, अगर आ गया समझ में तो आगे चले। जी सर आ गया इतनी बातें समझ में, एक काम करिए sir S N one S N two बताइए। ठीक, चलो S N one S N two मैं यहीं बताता हूं। क्या लिखेंगे हम, क्या लिखेंगे? ये हमारे जो होते हैं वो मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। क्या ये प्रतिस्थापन अपक्रिया कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है। क्या है भैया, क्या होती है प्रतिस्थापन अपक्रिया? नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया और नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया। एक काम करो, और भी समझ में आ गया है ना, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया, इसमें क्या आएगा? नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया। अब बात आती है सर नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया क्या होती है, और इसे ये दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। नाभिक स्नेही का मतलब होता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। न्यूक्लियोफिलिक का मतलब होता है, बात को समझना, पहले उसी को बताएं तब इसको बताएं। हाँ, न्यूक्लियोफिलिक जब तक सर बताएंगे नहीं आप तब तक नहीं समझ में आएगा, है ना। न्यूक्लियोफिलिक क्या हुआ, ये इसकी इंग्लिश होती है न्यूक्लियोफिलिक। न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियो का मतलब होता है नाभिक, ध्यान से सुनना, नाभिक, और फिलिक का मतलब होता है प्यार, नाभिक से प्यार कौन होगा? अब आएगा सर नाभिक से प्यार कौन करेगा? नाभिक का मतलब होता है नाभिक में कौन कौन होते हैं भैया? क्या होता है नाभिक में? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ऐसे प्रोटॉन क्या होता है? पॉजिटिव चार्ज, ये क्या होता है? न्यूट्रल होता है। इसका मतलब आ गया कि पॉजिटिव से प्यार, ध्यान से सुनना, पॉजिटिव से प्यार करने वाला। अब प्लस से कौन प्यार करेगा? कौन करेगा? अरे भाई उसके विपरीत वाला करेगा ना, माइनस वाला ही तो करेगा, प्लस वाला तो करेगा नहीं, क्योंकि प्लस प्लस के साथ आएगा तो रिपल्सन होता है, 36 का आंकड़ा चलता है। और अगर प्लस के साथ माइनस आ गया तो वो क्या करेगा? जुड़ जाएगा, बस वही बात है। यानी प्लस के साथ प्यार कौन करेगा? माइनस। इसका मतलब है कि न्यूक्लियोफिलिक जो हमारा होगा वो ऐसा समूह होगा जो ऋणावेशित होगा, जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने वाला होगा, जो इलेक्ट्रॉन ले करके रखा होगा, अपने आप को निगेटिव बना के रखा होगा, और वो कहां भाग के जाएगा? प्लस की तरफ जाएगा। इसका मतलब है कि नाभिक स्नेही ऐसे हमारे होंगे समूह, ऐसे परमाणु होंगे जो ऋणावेशित हों। क्या होंगे? ऋणावेशित हों। बात को समझना ध्यान से, ये बहुत गहराई वाली बात है। इसका मतलब है कि निगेटिव अर्थात प्लस के साथ प्यार दिखाने वाला जो होगा वो क्या होगा? एज ए नाभिक स्नेही कहलाएगा। यानी कि नाभिक स्नेही, नाभिक स्नेही, वैसे स्नेह माने होता है प्यार, स्नेह माने क्या होता है? प्यार। नाभिक के साथ प्यार, नाभिक स्नेही है ना, समूह होगा, समूह होगा, नाभिक स्नेही समूह होगा या परमाणु होगा। ये हो गया। सर एग्जाम्पल क्या होगा बता दीजिए। ठीक है, आपके दिमाग में एग्जाम्पल घूम रहा, मैं एग्जाम्पल भी बताऊंगा। नाभिक स्नेही में कौन कौन होगा भाई? जितने ऋणावेशित हैं सब लिख डालो, सब लिख डालो भैया। क्या है आपका? हाइड्रोजन हो जाएगा, हाइड्रोक्साइड हो जाएगा, साइनाइड हो जाएगा, C S three C double O minus charge हो जाएगा। मतलब कहने का जितनी बार माइनस वाला आएगा, जितने समूह माइनस वाले होंगे वो सब के सब हमारे क्या कहलाएंगे? नाभिक स्नेही का काम करेंगे। अर्थात अब नाभिक स्नेही ही हमारा जाकर के हाइड्रोजन को हटाएगा, यानी एक नाभिक स्नेही एक ऋणावेशित परमाणु दूसरे ऋणावेशित परमाणु को हटा देगा। जब हटाएगा उसके बाद वो प्लस वाले के साथ जाकर जुड़ जाएगा। तो कहने का मतलब है कि नाभिक स्नेही का मतलब क्या होगा है कि ऐसे परमाणु या परमाणु समूह जो इलेक्ट्रॉन को क्या करें भैया, अपने पास रखे हो, अर्थात प्लस आयन के पास जाना चाहते हो, यानी ऐसे परमाणु या परमाणु समूह जो ऋणावेशित होते हैं वो धनायन के प्रति आकर्षित होते हैं, उन्हीं को नाभिक स्नेही कहा जाता है। आ गया समझ में? हाँ सर आ गया समझ में। एग्जाम्पल ये होता है। इतनी बातें आ गई समझ में, तो मैं इसका डिफिनेशन करने जा रहा हूँ, मतलब इसको बांटने जा रहा हूं। अगर हो गया तो हो गया। हाँ सर इतनी बातें अगर आ गई, आप कार्बोनेट लिख सकते हो, सल्फेट लिख सकते हो, सल्फोनेट लिख सकते हो भैया, क्या सल्फाइड लिख सकते हो, फास्फेट लिख सकते हो, फास्फाइड लिख सकते हो, लिख सकते हो। मतलब जितने भी ऋणावेशित समूह होंगे वो सब के सब क्या होंगे? नाभिक स्नेही होंगे। आओ सर थ्योरी एक बार और बोल दीजिए, क्या बोले आप?
ऐसे परमाणु या परमाणु समूह जो धनायन के प्रति आकर्षित होते हैं वो क्या कहलाते हैं? नाभिक स्नेही कहलाते हैं, अर्थात ये प्राय ऋणावेशित होते हैं। क्या होते हैं? ऋणावेशित होते हैं, जैसे ये है ना। आगे आगे इसी को मैं बांट रहा था ना, हाँ सर बांट रहे थे, आप बांटने के बाद इसका स्क्रीनशॉट अगर ले चुके हैं तो आगे चल रहे हैं। One two three three two one, चलो अब बांटते हैं, क्या करेंगे अब बांटेंगे हम। इतनी बातें तो आ ही गई। ये प्राय दो प्रकार के होते हैं, है ना। एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया हो गया। और दूसरा आपका क्या है? द्वि अणुक, द्वि अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन अभिक्रिया। शॉर्टकट में इन सबको नाम दिया जाता है क्या क्या क्या, S N one, S N one ये दिया जाता है, और दूसरे में क्या दिया जाता है? एस एन टू ये दिया जाता है। एस एन वन और S N two reaction, reaction लिख लो, लो एस एन वन और एस एन टू रिएक्शन ये होता है। यानी कहने का मतलब है कि न्यूक्लियोफिलिक अर्थात unimolecular nucleophilic substitution reaction, unimolecular nucleophilic substitution reaction या one molecular nucleophilic, one molecular nucleophilic substitution reaction. Nucleophilic का मतलब नाभिक स्नेही, यस का मतलब सब्स्टिट्यूशन अर्थात प्रतिस्थापन, रिएक्शन माने अपक्रिया। और ये क्या है? दो है, बाई मॉलिक्यूलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, बस नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया। ये हमारे होते हैं दो प्रकार के, यानी प्रतिस्थापन अपक्रिया में नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया आती है और नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया मुख्यतः दो प्रकार की होती है। और वो कौन कौन सी होती है? एस एन वन अपक्रिया होती है और एस एन टू होती है। अगला हम पढ़ेंगे एस एन वन एक एक करके और एस एन टू को अलग अलग करके, तो इसके लिए हम अगले सेशन में डिस्कस करेंगे। आज के लिए यही तक। एक बार कमेंट कर देना कि हमको आ गया सर अच्छे से। आई होप आप लोगों को अच्छे से आया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ और आशा करता हूँ हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। परेशान मत होना, भरोसा दिलाना है ना, वादा कर रहे हैं, हिम्मत मत हारना। हर एक रिएक्शन सॉल्व करोगे और अच्छे से करोगे। क्यों होता है, कैसे होता है, क्यों नहीं होता है, सारा रीजन पता चल जाएगा। अभी तक जो बताया गया वो कमेंट कर देना, जैसा लगेगा आपको मैं देख लूंगा। ओके, आई होप आप लोग अच्छे समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं, अगले दिन मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखना, अपने परिवार का। Okay, bye bye, take care, good night.